नमस्कार, न्यूज़ ट्वेंटी BIHAR KI AWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां मुसरीघरारी थाना क्षेत्र अंतर्गत गंगापुर के पास एन एच अट्ठाईस पर शुक्रवार 28 मई 2021 की देर रात हुई भीषण सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई तथा दो अन्य गंभीर रूप से जख्मी हो गया। गाड़ी टकराने की आवाज सुनकर जब आसपास के लोग जब घटनास्थल पर पहुंचे तो अवाक रह गए। घटनास्थल पर एक चार पहिया वाहन पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो चुकी थी तथा उस गाड़ी में सवार सभी लोग जख्मी अवस्था में थे। स्थानीय लोगों ने तत्काल इसकी सूचना मुसरीघरारी पुलिस को दिया। घटना पर पहुंची मुसरीघरारी पुलिस तीनों जख्मी को इलाज के लिए सदर अस्पताल समस्तीपुर में भर्ती कराया, जहां इलाज के क्रम में एक व्यक्ति की मौत हो गई। मृत व्यक्ति की पहचान गोपालगंज जिला अंतर्गत बैकुंठपुर प्रखंड के अंचलाधिकारी राकेश कुमार दुबे के रूप में की गई है। वहीं सदर अस्पताल समस्तीपुर में इलाजरत दो अन्य युवकों के गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज हेतु डीएमसीएच दरभंगा रेफर कर दिया गया है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि अंचलाधिकारी राकेश कुमार दुबे अपनी कार से अपने घर भागलपुर से रात के वक्त अपने कार्यालय गोपालगंज जा रहे थे, जहां देर रात को यह घटना घटित हो गई। स्थानीय लोगों का कहना है कि देर रात जाते वक्त किसी अनियंत्रित अज्ञात भारी वाहन ने अंचलाधिकारी के कार को ठोकर मार दिया होगा, जिससे यह दर्दनाक हादसा हो गया। स्थानीय पुलिस ने मृतक के पास से प्राप्त दस्तावेज के आधार पर उनके घर वालों को भी सूचित कर दिया है। घर वाले भी समस्तीपुर के लिए निकल चुके हैं। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS20BIHARKIAWAZ के साथ। नमस्कार।